Welcome Amar sir YouTube channel, इस पर आप सबों का स्वागत है। सबसे पहले IBPS RRB clerk का रिजल्ट निकला है प्री का, उसमें ढेर सारे स्टूडेंट पास हुए हैं जो लगातार प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनको उनकी सफलता के लिए बधाई और मेंस एग्ज़ाम में वो बेहतर करें इसके लिए शुभकामनाएं। उनके लिए स्ट्रैटेजी भी होगी और उनके लिए लगातार वीडियोज़ भी दिए जा रहे हैं। लेकिन आज का जो ये वीडियो है वो उन स्टूडेंट्स पर केंद्रित है जिनमें बड़ी संख्या ऐसे स्टूडेंट्स की हैं जिनको सक्सेस नहीं मिला है, वो परेशान हैं, जिन्हें सक्सेस IBPS RRB PO में भी नहीं मिला। लगातार वो मुझसे बात कर रहे हैं कि आखिर उनको सक्सेस क्यों नहीं मिल रहा। मैंने उनसे बातचीत की, उनके प्रॉब्लम्स को समझा। पहले मैंने कहा कि एक जूम मीटिंग में आप सबों को बुला लेता हूँ या फिर गूगल मीट पर और बात कर लूँगा, लेकिन फिर मुझे लगा कि सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म यूट्यूब है जहाँ पर सारे स्टूडेंट्स को मैं बता सकूँगा, इस बारे में अपनी राय दे पाऊँगा। सबसे पहली बात यह है कि जिन्हें सफलता नहीं मिली, मैं ये एक रटा रटाया लाइन बोलने के पक्ष में नहीं हूँ कि मेहनत कीजिए सफलता मिलेगी। ये इसका सॉल्यूशन नहीं है, ये सेटिस्फेक्शन नहीं देता, ये काम मैं नहीं करने वाला। दूसरी बात, झूठा आश्वासन भी मैं नहीं देने वाला। झूठ कभी प्रेरणा नहीं देती। मेहनत कीजिए, आपको सफलता मिल जाएगी, थोड़ा और जोर लगाइए, आपको सक्सेस मिल जाएगा। इसमें मैं विश्वास नहीं रखता। असफलता, फेल्योर, इसका इवैल्यूएशन होना चाहिए। असफलता क्यों मिल रही है और उसको सफलता में, सक्सेस में कैसे कन्वर्ट करें, उस पर रियल में बात किया जाना चाहिए। एक स्टूडेंट पर और दूसरे स्टूडेंट पर अलग-अलग रीजंस होते हैं जिनको विश्लेषण करके दूर करने का जिम्मा है उनका। सवाल है एक स्टूडेंट का प्रॉब्लम और दूसरे स्टूडेंट का प्रॉब्लम दोनों एक ही है क्या? नहीं, उनमें अंतर है। एक स्टूडेंट का कुछ स्ट्रांग होता है, कुछ वीक होता है, दूसरे का कुछ स्ट्रांग होता है, कुछ वीक होता है। इसलिए ये व्यक्तिनिष्ठ है।
मैं आज के वीडियो में बात करने वाला हूं स्पेशली दो कैटेगरी, दो तरह से लोगों को असफलता मिल रही है, दो प्रकार हैं, टू टाइप्स हैं, आप सभी फील करेंगे। फर्स्ट, ऐसे स्टूडेंट्स का नंबर काफ़ी बड़ा है जो ये कहते हैं कि बार बार उनका प्री में सिलेक्शन हो जा रहा, मेन में नहीं हो रहा। एक लंबी लंबी लाइन है, बड़ी संख्या है। और एक संख्या उन स्टूडेंट्स की है जो कह रहे हैं मेरा प्री भी नहीं निकल रहा है, मेरा दो साल हो गया, डेढ़ साल हो गया, अढ़ाई साल हो गया, तीन साल हो गया, मेरा प्री भी नहीं निकल रहा है। सभी लोग बोल रहे हैं, घर के लोग बोल रहे हैं, फ्रेंड्स बोल रहे हैं कि तुम्हारा तो प्री तक नहीं निकला इतने वर्षों में, इतने एग्जाम के बाद, इतने अटेम्प्ट के बाद, तो अब सिलेक्शन क्या होगा? दोनों दो अलग-अलग कैटेगरी हैं। इन दोनों के बारे में मैं अलग-अलग बात करना चाहता हूं। इस वीडियो में फ्रीली मैं अपने विचार व्यक्त करना चाहता हूं। आपको अगर सही सही इवैल्यूएशन मिला तो प्रेरणा अवश्य मिलेगी। सबसे पहली बात यह है कि जिनका प्री बार-बार निकल रहा है और मेंस में नहीं हो रहा, उनका प्रॉब्लम यह है कि जो सब्जेक्ट मैटर है उस पर उनका कमांड नहीं है। प्री इसलिए निकल रहा क्योंकि उनका आईक्यू थोड़ा ऊंचा है। इसको थोड़ा और ऐसे हम विश्लेषण करें कि उनका प्री इसलिए निकल रहा है बार-बार क्योंकि वो प्री के क्वेश्चंस के मुताबिक अपने को ढाल ले रहे हैं, जल्दी उसको सॉल्व कर ले रहे हैं, लेकिन डेप्थ में नहीं पढ़ रहे, जिसके कारण मेंस नहीं निकल रहा। प्री में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना होता है लेकिन डेप्थ कम होता है। मेंस में कम पढ़ना होता है लेकिन डेप्थ ज़्यादा होता है। मेंस में सारे एरिया को लेके नहीं चलते, कुछ एरिया जो आपका स्ट्रांग नहीं है उसको अवॉइड करते हैं, स्किप करते हैं और कुछ एरिया पर कंसंट्रेट करते हैं, वही आपको सक्सेस दिलाता है। तो इसका मतलब यह है कि इस कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं उनका वीकनेस कहाँ है, जिनका प्री बार बार निकल रहा, मेंस नहीं निकल रहा, क्योंकि उनको डेप्थ चाहिए और अपने एरिया को थोड़ा संकुचित करने की ज़रूरत है, थोड़ा छोटा करने की ज़रूरत है। प्री में सब कुछ पढ़ते हैं, हॉरिजेंटली ज़्यादा, वर्टिकली कम। जो मेन एग्जाम है इसमें हॉरिजेंटल जो विस्तार है वो कम है। कुछ चैप्टर को छोड़ दीजिए और कुछ चैप्टर पर जो आपको अच्छा लगता है, जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में बार-बार आते हैं, उन एरिया में अपने के साथ, अपने साथ तालमेल बैठा करके उस पर जोड़ दें।
तब इस डायरेक्शन में आप प्रैक्टिस करेंगे, मेहनत करेंगे तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी। लेकिन आज का जो क्लास है, आज का जो वीडियो है, वो इससे भी ज़्यादा उन स्टूडेंट्स के लिए है जो जिनका प्री भी नहीं निकला दो ढाई तीन वर्षों में। रियल में वो स्टूडेंट्स बहुत फ्रस्ट्रेटेड हैं। इस पर मैं डिटेल बात करना चाहता हूं। वो स्टूडेंट इतने फ्रस्ट्रेटेड हैं, उनकी अच्छी खासी संख्या है कि मुझे उनसे बात करना बहुत ज़रूरी है। वो ध्यान से सुनिए, रियल में क्या प्रॉब्लम है, क्या वजह है, क्या दिक्कतें हैं, क्या आप किसी काम के नहीं हैं, क्या रियल में वो स्थिति है जो सबों ने बना दी है आपके लिए, जो आप फील करते हैं। इस पर मैं खास करके आज बात करने वाला हूं और सॉल्यूशन भी बताऊंगा। इसीलिए मैंने जूम मीटिंग नहीं की, मैंने सीधा आपसे संवाद करना चाहा। प्रॉब्लम्स मैंने सुना है, समझा है, मेरा अपना 25 प्लस ईयर्स का एक्सपीरियंस है। मैं चेहरा देख के बता सकता हूं, कमेंट देख के बता सकता हूं कि किस स्टूडेंट का कौन सा प्रॉब्लम है और वो कैसे दूर होगा। अब सुनिए, प्री नहीं निकला, किनका प्री नहीं निकला पहले बताइए मुझे। मैं उन सारे लोगों को देख रहा हूं, गर्ल्स भी हैं, बॉयज भी हैं, जिनका प्री नहीं निकला, हाईली क्वालिफाइड है। जो हाईली क्वालिफाइड होते हैं उन, उनमें ये टेंडेंसी होती है, यानी जो पीजी प्लस कर लेते हैं, पीजी कर लेते हैं और उससे ऊपर कर लेते हैं, ऊपर की डिग्री होती है, या फिर टेक्निकल इंजीनियरिंग किए हुए रहते हैं। जनरली टेक्निकल में इंजीनियरिंग फील्ड के स्टूडेंट्स हैं। ये डेप्थ में जाकर के खूब पढ़ते हैं। जब डेप्थ में पढ़ते हैं तो ये स्पेशलिस्ट कैटेगरी में आ जाते हैं, जिनमें विश्लेषण करना, निष्कर्ष निकालना, खोज करना, ऐसी प्रवृत्ति होती है। ये एक तरह से साइंटिस्ट हो जाते हैं, अस्थिर से सोचते हैं, हड़बड़ाते नहीं। यही इनका वीकनेस बन जाता है बैंक के प्री एग्जाम में। लेकिन मैं ये कहने वाला हूं कि बैंक का जो मेन एग्जाम है ना, उसमें पिछले 17 से 2017 से लास्ट 6 इयर्स में जो बदलाव हुए हैं वो आपके फेवर में है। मेंस को इतना ज़्यादा डेप्थ में बना दिया गया है कि अब वो आपके लिए है।
आपको प्री में प्रॉब्लम है, सॉल्यूशन क्या है मैं बताता हूं, लेकिन आप पास करने के लिए तैयार बैठे हैं। जिस दिन प्री निकला मेन में आपको कोई रोकने वाला नहीं है। यानी आपका ये मानना सही नहीं है कि आपका तो प्री भी नहीं निकला। अरे आपका प्री ही नहीं निकला है। प्री निकल जाता तो मेन में किसकी मजाल जो आपको रोक लेता, इंटरव्यू में कौन रोक लेता आपको। इसलिए सबसे पहले अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाइए कि आपके अंदर टैलेंट है, आपके अंदर डेप्थ है, आप आराम से इसको पास करेंगे। बस एक छोटा सा प्रॉब्लम है कि प्री नहीं निकल रहा। ये बहुत छोटा प्रॉब्लम है। ये बड़ा प्रॉब्लम उनके लिए जो बार बार प्री निकाल रहे हैं, मेंस नहीं निकल रहा क्योंकि डेप्थ नहीं है ना। वो डेप्थ नहीं है, वो ऑनलाइन टेस्ट दे दे करके चैप्टर के कॉन्सेप्ट में जाते ही नहीं है, सिर्फ प्रैक्टिस करते रहते हैं, डेप्थ में नहीं जाते। लेकिन वहीं जिनका प्री नहीं निकला उनसे जो मेरी रणनीति के बारे में बात करनी है वो ये कि आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है क्योंकि आपका डेप्थ है। प्रैक्टिस यानी ऑनलाइन आप टेस्ट देते हैं तो दे सकते हैं आपके कैटेगरी के स्टूडेंट्स, लेकिन उससे ज़्यादा जरूरी है ऑफलाइन पेन पेपर पर, पीडीएफ पर या बुक से प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को बनाइए। आप ये देखिए कि आपसे गलती कहाँ हो रही, गलती आपसे नहीं होती है। ये मज़ेदार बात है, ये आपका पॉजिटिव साइड है जी। एरर उनका होता है जिनका प्री बार बार निकलता है, एरर आपका नहीं होता जिनका प्री नहीं निकलता। आपकी एक्यूरेसी 100% होती है, क्वेश्चंस ज़्यादा नहीं बनते हैं। क्वेश्चन ज़्यादा इसलिए नहीं बनते क्योंकि आपके अंदर डेप्थ है। ये इंसान का स्वभाव है, जो जितना जानकार होता है वो उतनी गहराई में जाकर के सोचता है। इसलिए वीकनेस की जरूरत नहीं है। मान लीजिए बैंक में जॉब नहीं हुआ, उससे अच्छा जॉब आगे होगा, इसलिए चिंता मत कीजिए, कहीं भी परेशान मत होइए। जिंदगी में आप सक्सेसफुल रहेंगे, अच्छी जिंदगी जिएंगे क्योंकि आपके अंदर डेप्थ है। इसलिए पहले तो आप अपने अंदर विश्वास लाइए, आत्मविश्वास लाइए कि आप कुछ हैं। उनके घर और परिवार के लोगों का उनसे आग्रह है कि वो उनको सपोर्ट करें। जिसको सक्सेस नहीं मिलता वो खुद कितना प्रेशर में रहता है। अब उसके नज़दीक के लोग इस बात को समझें, कोऑपरेट करें, वो खुद डिसाइड कर लेगा उसे क्या करना है। कभी भी उसको ताना ना दें, कभी भी उस पर प्रेशर क्रिएट ना करें, क्योंकि वो तो खुद ही प्रेशर झेल रहा है।
उसके लिए फायदेमंद ये रहेगा कि उस प्रेशर को आप रिलैक्स कैसे करेंगे। सभी परिचित लोगों का, पेरेंट्स का, भाई बंधुओं का, मित्रों का ये कर्तव्य है कि उन स्टूडेंट्स को सही रास्ता दिखाएं, उनमें आत्मविश्वास पैदा करें, उनको चैप्टर में जा करके और उस चैप्टर के क्वेश्चंस को खूब बनाना है, प्रैक्टिस करनी है जितना ज़्यादा से ज़्यादा। तो प्रैक्टिस कैसे होगी? जब डिफरेंट टाइप्स के चैप्टर्स के क्वेश्चंस आप एक साथ बनाते हैं तो प्रैक्टिस से कम फायदा मिलता है, लेकिन जब एक ही चैप्टर के क्वेश्चंस आप बनाते हैं तब जो कॉन्सेप्ट आपका बिल्डअप हुआ है वो आपके अंदर आ जाता है, वो स्पीड आ जाती है, वो स्पीड बढ़ जाती है। आपकी समस्या स्पीड की है और स्पीड की जो समस्या है ये उतनी बड़ी नहीं है, ये आपके टेक्नोक्रेट होने के कारण है। इसलिए परेशान मत होइए, ये आपके उस एजुकेशनल बैकग्राउंड के कारण है जिसके इतने सारे फायदे हैं। ये थोड़ा सा नुकसान है, इस नुकसान को आप कैसे पाटेंगे वो सवाल है। तो एक चैप्टर के क्वेश्चंस उठाइए और बनाइए, एक चैप्टर के क्वेश्चन उठाइए बनाइए। आपका कमांड है चैप्टर पर, आपको बनाने में दिक्कत नहीं होगी, रिवीजन आप बहुत जल्दी कर सकेंगे। बस परेशान मत होइए। सफलता नहीं मिलने के पीछे आत्मविश्वास एक बड़ी वजह है। आप अपने ऊपर इतना बड़ा बोझ ले लेते हैं कि आपको 3 साल से सक्सेस नहीं मिला। अरे पहले आप सीरियस ही नहीं थे, सही तरीका नहीं जानते थे। मुझे बताइए ना कि मैथमेटिक्स पढ़ने का तरीका वही है कि नहीं जो मैं बताता हूं? उस तरीके से आप कितने दिनों से पढ़ रहे हैं बताइए। उस तरीके से 6 महीने से आप पढ़ रहे हैं, 8 महीने से पढ़ रहे हैं, तो ये अपने ऊपर आरोप क्यों लगाते हैं कि आप 3-4 साल से पढ़ रहे हैं? आप 6, 7, 8 महीने से पढ़ रहे हैं, अधिक से अधिक 1 साल से पढ़ रहे हैं। आप 1 साल पहले सोचिए कहाँ थे और आज कहाँ हैं। इसलिए आप सही ट्रैक पर हैं, कहीं भी डिमोरलाइज होने की जरूरत नहीं है। देर से मिलने वाली सफलता जल्दी मिलने वाली सफलता से ज़्यादा फलदायी होती है। मैंने कई बार कहानियां सुनाई है, समझाया है, बताया है कि जिनको एक बार जल्दी से सक्सेस मिल जाता है वो उसके बाद पढ़ कहाँ पाते हैं। जिनको देर से सक्सेस मिलता है वो इसी कारण काफ़ी पढ़ पाते हैं। इसलिए जल्दी सक्सेस पाने वाले की तुलना में देर से सक्सेस पाने वाला स्टूडेंट ज़्यादा ज्ञानवान है, ज़्यादा ज्ञानी है। इसलिए लाइफ में वो ज़्यादा आगे बढ़ेगा। लाइफ बैंक पीओ ज्वाइन करने से खत्म नहीं हो जाती, शुरू होती है। ये मान लेना कि गवर्नमेंट जॉब मिल गया तो सब खत्म, ना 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 ना, कुछ खत्म नहीं। अब तो शुरुआत हुई है जी जिंदगी में वास्तव में। अब तो वही काम आएगा आपको जो आज तक आपने पाया है। इसलिए जो ज़्यादा मेहनत करता है वो जीवन में ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगा, ये आप मान करके चलिए। इसीलिए कहीं परेशान मत होइए। आपके पास एज के मुताबिक अगर एक साल है तो मैं मानता हूँ सफिशिएंट है। टाइम को वेस्ट ना करें, जितने टाइप्स के क्वेश्चंस हैं उन पर कंसंट्रेट करें। करंट अफेयर्स पर थोड़ा ज़्यादा जोर दीजिए ऐसे स्टूडेंट्स, क्योंकि करंट अफेयर्स में आप दूसरों से ज़्यादा बेहतर करेंगे। दूसरे सेक्शन में आपको थोड़ा कम मार्क्स मिलता है, लेकिन करंट अफेयर्स जनरल अवेयरनेस में आप ज़्यादा बढ़िया करेंगे और वो इसको कंपनसेट करेगा। इसमें से ज़्यादातर स्टूडेंट इंग्लिश बैकग्राउंड के रहते हैं। इंग्लिश को ठीक कीजिए। आरआरबी में तो हिंदी ऑप्शन भी है, तो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स को भी फ़ायदा है। तो दूसरे एरिया में जा कर के सोचिए कि वहाँ से आपको कैसे बेनिफिट मिलेगा, वहाँ आप अपने को कैसे स्ट्रांग करेंगे। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप में एक जोश आया होगा, जुनून आया होगा, भिड़ जाएंगे और अब सक्सेस आपका है। All the best.